जय हिंद। Viewers, IRV 2020 Indian rhino vision, भारतीय गैंडा को लेके एक विजन था जो 2020 में कंप्लीट होने वाला था, लेकिन ये हाल ही में अप्रैल 21 में कंप्लीट हुआ है। इसके बारे में हम जानेंगे। टॉपिक जो कवर करने वाले हम, International Union for Conservation of Nature जो कि इसी से रिलेटेड है, IUCN, then IUCN की रेड लिस्ट, ये ग्रीन लिस्ट भी है लेकिन हमारे लिए मेन इंपॉर्टेंट रेड लिस्ट है। एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन रेड लिस्ट से आते हैं। Then IRV 2020 जो कि आज का हमारा टॉपिक है। मेरे बारे में व्यूअर्स, IUCN जिनका ये लोगो है अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, ये एक ग्लोबल इन्वायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ग्लोबल लेवल पे पर्यावरण के लिए काम करती है। इनका जो विजन है एक फेयर वर्ल्ड, एक just world that values and conserves nature, एक निष्पक्ष दुनिया, एक फेयर दुनिया जो कि प्रकृति को महत्व और संरक्षण देती है। Then ये दो लिस्ट पब्लिश करते हैं, एक रेड लिस्ट जिनका लोगो ये है, एक ग्रीन लिस्ट जो कि ये है। नेमली हमारे लिए, मेनली जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है that is red list. IUCN के रेड लिस्ट में जो कि एक इंडिकेटर है health of the world's biodiversity, world की जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता, उसका एक इंडिकेटर है। आपने इंडिकेटर के बारे में सुना होगा, साइंस में जो इंडिकेटर है वो एसिड एंड बेस के नेचर के बारे में बताता है। फाइन, तो वही इंडिकेटर नाम से ही क्लियर है, इंडिकेटर मतलब इंडिकेट करना, संकेत करना। तो यहाँ पे जो IUCN का जो रेड लिस्ट है ये भी एक संकेतक है, एक इंडिकेटर है वर्ल्ड की बायोडाइवर्सिटी का। ये क्या देता है? Basically it provides detail of population, threats, conservation, conservation action about the list of the biological species. और ये जो बायोलॉजिकल स्पेसीज हैं इसमें न केवल एनिमल बल्कि इसमें प्लांट भी आते हैं। तो बेसिकली जो IUCN की रेड लिस्ट है ये जैविक प्रजातियों, पशु पक्षियों आदि के बारे में, इनके बारे में विवरण, कितना संख्या है, इनका क्या खतरा है और इनके कंजर्वेशन के लिए क्या कार्रवाई कर सकते हैं, उसके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन। इस रेड लिस्ट को पब्लिश करने का जो एम है ये कन्वे करता है urgency of conservation issues to the public and policy maker, कि यदि संरक्षण के मुद्दों को लेके जो भी हमको अर्जेंट एक्शन लेना है जनता को लेके या जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको, तो उसके बारे में ये पूरा जो मैसेज है वो कन्वे करता है। ये जो स्पीसीज की कैटेगरीज है IUCN के अकॉर्डिंग, तो उसमें ये सारे लिस्ट आते हैं। मेनली हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है ये ग्रुप जो है ये, ये जो एक्सटिंक्ट जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करता, critically endangered, highly risk, high risk of extinction जो कि इनका अस्तित्व खतरे में है, जिसमें ये हमारे आज का जो टॉपिक है गैंडा राइनो ये आता है। Then endangered species, vulnerable species, near threatened, least concern, data deficient, not evaluated. हम केवल बात कर रहे हैं इसके ऊपर। Then IRV 2020 Indian rhino vision 2020, नाम ही इसका है rhino vision, Indian rhino vision, तो इंडिया से रिलेटेड है। राइनो है तो भाई राइनो के ही बारे में बात होगी, राइनो को लेके क्या विजन है। So rhinos are listed as critically endangered on the IUCN red list. तो ये जैसा कि मैंने बताया उनके रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड में है, इनका अस्तित्व खतरे में है, क्रिटिकली वो भी।
सो, इसको राइनो को बेसिकली इस लिस्ट में रखा गया है, पहली बात ये। दूसरी बात कि part of rhino conservation programme, तो ये जो IRV 2020 है ये भारत का या वर्ल्ड का जो राइनो कंजर्वेशन प्रोग्राम है उसका एक हिस्सा है। तो ये इंडिया के ये राइनो कंजर्वेशन प्रोग्राम का ये IRV 2020 एक हिस्सा है कि कैसे इनको कंजर्व करना, कैसे संरक्षण प्रदान करना है। Then it was launch by the Assam Forest Department in partnership with WWF। ये वर्ल्ड रेसलिंग वाला नहीं है, ये World Wild Fund India for the international, then दूसरा जो the International Rhino Foundation and US Fish and Wildlife Service in 2005। तो बेसिकली ये जो लॉन्च हुआ था IRV 2020, ये 2005 में एक बहुत एम्बिशियस प्लान था, एक लंबा प्लान था, 15 साल 16 साल के बाद ये सक्सेसफुल हुआ है। तो IRV 2020 ये जो लॉन्च हुआ था 2005 में, शुरू हुआ था आसाम में, और ये जो पार्टनर है WWF India International Rhino Foundation and US Fish and Wild Service, ये इनके पार्टनरशिप में हुआ था। तो एग्जाम में आपका यही कंसर्न है। Then to protect and increase the population of the one horned rhinoceros, तो ये जो गेंडा है, एक सींग वाले गेंडा, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए और उनकी नंबर को बढ़ाने के लिए कितना, वो भी है 3000 बढ़ाना था। So to attain 3000 wild one horned rhinos by the year 2020 in Assam. So Assam में ये जो टारगेट है IRV 2020, तो 2020 तक असम में 3000 ये जंगली गैंडे, एक सींग वाले गैंडा का नंबर बढ़ाना था। और अभी स्टेटस क्या है, ये अप्रैल 2021 है, और हमें खुशी हो रही बताते हुए कि ये जो टारगेट है वो गवर्नमेंट ने अचीव कर लिया है और ये प्रोग्राम IRV 2020 है वो अप्रैल 2021 में अंत हो गया है। सो व्यूवर्स, मुझे उम्मीद है कि छोटा सा वीडियो IRV 2020 को लेके आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि अभी भी आपने मेरे channel को जीएस को लेके, English को लेके सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो लाइक शेयर एंड कमेंट करके मुझे आप और एनर्जी दीजिए ताकि ऐसे ही बेहतरीन वीडियोज मैं आपकी जीएस को लेके बना सकूं। Thank you so much for watching, best wishes, get selected, जय हिंद।